आज की क्लास में हम पढ़ेंगे Pivot Table के बारे में। Pivot Table का इस्तेमाल डेटा को समराइज करने के लिए किया जाता है। Pivot Table को समझने के लिए यहाँ पर हमने एक डमी डेटा लिया हुआ है, जिसके अंदर हमने किसी कंपनी के एम्प्लॉयज का नेम और पर्टिकुलर मंथ की सेल को यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। देखिए, ये जो डेटा है वो बहुत बड़ी अमाउंट में है, तो इस डेटा को देखते हुए अगर हमें पर्टिकुलर किसी कंक्लूजन पर जाना हो तो हम डायरेक्टली नहीं जा सकते हैं। अगर हमें किसी पर्टिकुलर एम्प्लॉय की सेल देखनी हो कि आज तक की उसकी टोटल सेल कितनी है, तो हम डायरेक्टली नहीं बता सकते हैं। तो हमें डेटा को समराइज करने की जरूरत होगी। डेटा को समराइज करने के बाद ये कंप्लीट डेटा को स्टडी करना ईजी हो जाता है। तो जब बड़ी अमाउंट में हमारे पास डेटा हो और उसे एनालाइज करना हो, उस केस में हम Pivot Table का इस्तेमाल करते हैं। तो कैसे Pivot Table का इस्तेमाल किया जाता है मैं आपको अभी समझाने वाला हूं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। Pivot Table से रिलेटेड आपके जितने भी डाउट्स हैं वो मैं यहाँ पर आपके क्लियर करने वाला हूँ। तो Pivot Table बनाने के लिए सबसे पहले आप इंसर्ट टैब में जाएंगे। इंसर्ट टैब में गए, आपको ऑप्शन मिलेगा Pivot Table, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। Pivot Table पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा सिलेक्ट ए टेबल और ए रेंज। टेबल या रेंज को सिलेक्ट कीजिए। तो देखिए बाय डिफॉल्ट वैसे तो इसने अपने आप ही इस पूरी टेबल को सिलेक्ट कर लिया है, इस रेंज को सिलेक्ट कर लिया है। फिर भी अगर आप मैनुअली सिलेक्ट करना चाहें तो कैसे करेंगे, इस साइन के ऊपर क्लिक करें और क्लिक करने के बाद में आप इस पूरी रेंज को सिलेक्ट कर लीजिए। तो कैसे, मैं आपके सामने सेलेक्ट करके आपको दिखा देता हूं। मैं नीचे तक इस जितना भी डेटा है आपका उसको सिलेक्ट कर लेता हूं सबसे पहले, और हमने यहाँ पर जाकर इस डेटा को सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पर हमारे पास में पूरा का पूरा सेल रेंज जो थी वो सिलेक्ट हो चुकी है। उसके बाद में आपके पास ऑप्शन आता है न्यू वर्कशीट और एग्जिस्टिंग वर्कशीट, कि आपने जो Pivot Table बनानी है वो इसी वर्कशीट शीट वन के ऊपर बनाना चाहते हो या शीट दूसरी शीट के ऊपर बनाना चाहते हो। तो मैं एग्जिस्टिंग वर्कशीट के ऊपर ही बना रहा हूँ। एग्जिस्टिंग वर्कशीट पे जाएंगे और यहाँ पर जाकर इस साइन के ऊपर क्लिक करेंगे और आपने उस लोकेशन को चूज करना है जहां पर कि आप ये Pivot Table बनाना चाहते हो। तो मैं ऊपर की तरफ जाकर कोई भी एक लोकेशन को चूज कर लेता हूँ, लाइक मैंने इस लोकेशन को चूज कर लिया। उसके बाद में आपने ओके के साइन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको टोटल दो ऑप्शन मिले थे। पहला क्या था, आपने अपनी टेबल या रेंज, हमने अपनी सेल रेंज को सिलेक्ट किया। सेकेंडली आपको बताना है कि जो आपकी Pivot Table बनने वाली है वो आप इसी शीट के ऊपर बनाना चाहते हो या दूसरी शीट के ऊपर बनाना चाहते हो। तो हमने एग्जिस्टिंग शीट को ही सिलेक्ट कर लिया और कोई भी एक सेल की वैल्यू थी वो यहाँ पर हमने दे दी है। और उसके बाद आप ओके के साइन पर क्लिक करेंगे। ओके के साइन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस नजर आएगा। यहाँ पर आपको टेबल फील्ड्स नजर आएंगे। जितने भी कॉलम्स के नेम आपने यहाँ पर रखे हुए थे आपके सेल रेंज के अंदर देखिए टोटल फोर कॉलम्स थे, name, year, month and sale. तो हमारे पास भी यहाँ पर भी चार ही दिखाई दे रहे हैं fields, name, year, month and sale.
यहाँ पर आपको ये टोटल फोर कॉलम्स नजर आ रहे हैं। सबसे पहले आप अपनी जो Pivot Table बनाना चाहते हो उसमें रो में क्या रखना चाहते हो, कॉलम में क्या रखना चाहते हो। मान लेते हैं कि हम रो के अंदर रो वाइज नेम रखना चाहते हैं, तो हमने इस नेम को किया ड्रैग और यहाँ पर रो वाले में जाकर रख दिया। तो आप देखेंगे कि यह Pivot Table कुछ हमारी बन चुकी है और यहाँ पर हमारे पास में नेम्स आ रहे हैं। जितने भी नेम्स थे, देखो ये जो राज नेम था वो रिपीट हो रहा था, राम रिपीट था, श्याम रिपीट था, सभी जो नेम्स थे एम्प्लॉइज के वो रिपीटिंग मोड पर थे। तो जितने भी यूनिक नेम्स थे उसने वो सारे के सारे नेम हमें निकाल कर दे दिए। कॉलम्स में आप क्या चाहते हो, मान लो हम कॉलम्स में चाहते हैं ईयर, तो हम ईयर वाइज डेटा देखना चाहते हैं, तो हमने रख दिया कॉलम में ईयर। तो आप यहाँ पर देख लीजिए, इसको मैं थोड़ा सा ड्रैग कर देता हूँ, तो आप देखेंगे यहाँ पर सारे के सारे एम्प्लॉइज के नेम और यहाँ पर सारे के सारे ईयर्स, हमारे इस सेल रेंज के अंदर जितने भी ईयर्स थे 2001 से लेकर 6 तक सारे के सारे यहाँ पर शो हो गए हैं। यहाँ पर आप एक्चुअल में डेटा क्या दिखाना चाहते हो, डेटा मैं चाहता हूं कि अमित का टोटल सेल पता लग जाए, तो मैं सेल को क्या करवाना चाहता हूं, सम करवाना चाहता हूं, तो सेल को ड्रैग करके मैंने यहाँ पर रख दिया और आप देखेंगे पूरी सेल रेंज का समराइज डेटा हमारे सामने आ गया। ये हमारी Pivot Table बनकर तैयार हो गई है, जिसके अंदर हमने सभी के सभी एम्प्लॉइज के नेम को रो में रखा और सभी के सभी ईयर्स को हमने कॉलम में रखा और यहाँ पर हमने वैल्यूज के अंदर सेल का क्या करवा दिया, सम करवा दिया। तो अब इस डेटा को स्टडी करना बड़ा इजी हो गया कि अमित की 2001 की टोटल सेल कितनी थी, जनवरी फरवरी मार्च सभी मंथ्स के मिलाकर टोटल सेल कितनी थी वो आ गई। सेम एज 2002 की, 3 की और ग्रैंड टोटल आ गई। इस तरीके से आप अपने कंप्लीट डेटा को समराइज कर सकते हो with the help of the pivot table. अब अगर आप इस टेबल के अंदर मॉडिफिकेशन करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो, लाइक अगर मैं कॉलम वाइज नहीं, कॉलम में ईयर नहीं चाहता तो इस ईयर को यहाँ से हटा दीजिए, यहाँ पर आप ले आए मंथ, मुझे मंथ वाइज चाहिए, लो जी मंथ वाइज आपके पास में डेटा आ गया कि भाई मंथ वाइज मार्च में कितना है, अप्रैल में, जैन में, फेब में, इस तरीके से आपको मंथ वाइज आपको डेटा मिल जाएगा। तो जैसे भी आप चाहो आप अपने अकॉर्डिंग इस टेबल को मॉडिफिकेशन कर सकते हो। आपको यहाँ पर नेम नहीं चाहिए, नेम आपको मान लो नीचे चाहिए, ये इसको ऊपर चाहिए, जिसको जहां चाहे वैसे ड्रैग कर दीजिए। ये लीजिए आपके पास में डेटा आ गया। तो यहाँ पर मार्च ये जो भी मंथ्स के नेम थे वो आपको रो में दिखाई देने लग जाएंगे और जो नेम थे एम्प्लॉय के वो आपको कॉलम में दिखाई देने लग जाएंगे। तो इस तरीके से आप इन चीजों को मैनेज कर सकते हो। इसके अलावा लाइक अगर हम मंथ्स को यहाँ से हटाकर वापस से ईयर ले आते हैं और ये ईयर को ड्रैग करके नीचे की तरफ रख देते हैं तो ये हमारे पास ईयर वाइज डेटा आ गया। ठीक है जी। अब इसके बाद में कुछ एडवांस टॉपिक्स आते हैं आपके Pivot Table के अंदर, कुछ एडवांस ऑप्शंस अवेलेबल है जिसका भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि हमें यह देखना है कि 2001 के अंदर अमित ने टोटल कितनी टाइम सेल की है, टोटल कितने टाइम सेल की है, ना कि मैं ये देखना चाहता हूं टोटल रुपीज की कितनी सेल की है, मैं इसको काउंट वाइज देखना चाहता हूं। तो कैसे करेंगे, राइट क्लिक करें, राइट क्लिक करने के बाद show value as, show value as का ऑप्शन है, इसमें नहीं जाना आपने, इसके जस्ट ऊपर वाले ऑप्शन में जाना है। इसके ऊपर आपको क्या गिवन है, summarise value as. Summarise value as में आपको मिलेगा सम का एंड काउंट का। तो आप यहाँ पर काउंट पे क्लिक कर दीजिए, सम हटा दीजिए, आपको दिख जाएगा कि 2001 में अमित ने टोटल 9 टाइम सेल्स की है, 2002 में 9 टाइम सेल की है, 4 में 10 टाइम्स है, 3 में 8 टाइम्स है। इस तरीके से आप काउंटिंग भी कर सकते हो। आपको टोटल सेल नहीं देखनी है, मान लीजिए आपको जस्ट देखना है कि एवरेज सेल कितनी रही अमित की, तो एवरेज पे क्लिक कर दीजिए, ये आपको सभी की एवरेज सेल दिखाने लग जाएगा। इस तरीके से आप डेटा को मैनेज भी कर सकते हो, समराइज करना चाहें तो। इसके अलावा वापस से मैं एक बार इसको सम बना देता हूं, ये हमारा वापस से सम आ गया। अब मैं ये चाहता हूं कि जो ये 2001, 2, 3, 4, 5 आ रहा है, इनको भी मैं ग्रुपिंग करना चाहता हूं। तो भाई ग्रुपिंग कैसे करेंगे, ग्रुपिंग करने के लिए आपने जाना है यहाँ पर 2001 के पास में, और 2001 के पास में जाने के बाद में यहाँ पर ग्रुप का ऑप्शन आएगा, ग्रुप पे क्लिक करना है। ग्रुपिंग में आपने टोटल कहाँ है, देखो स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है 2001 से, एंडिंग कहाँ पर हो रही है 2006 पर। मैं मान लीजिए मैं ग्रुपिंग चाहता हूँ 2 2 की, तो 2 2 की ग्रुपिंग कर दी और ओके कर दिया। अब आप देखेंगे जैसे कि आपके मैथ्स में ग्रुप्स बनते हैं, 2001 से लेकर 2 तक की टोटल सेल, 3 से 4 तक की टोटल सेल, 5 से 6 तक की टोटल सेल, इस तरीके से आप निकाल सकते हो। अब मान लीजिए कि मैं ये चाहता हूं कि जो राज की सेल है वो मुझे फर्स्ट नंबर पे चाहिए थी, ना कि अमित की चाहिए थी। तो कैसे करेंगे, राज पे क्लिक किया, राइट क्लिक किया, यहां पर जाने के बाद में मूव पर गए और मूव पर जाने के बाद राज टू बिगनिंग, तो आप देखेंगे कि राज की जो सेल थी हमारी बिगनिंग पर आ गई है। कुछ इस तरीके से काम करता है। कुछ और ऑप्शंस को भी हम चेक कर सकते हैं। ये अभी हमारे पास में ईयर वाइज है और यहाँ पर हमारा नेम है। अभी हमारा एक कॉलम खाली पड़ा है, दैट इज द फिल्टर. हम करते हैं मंथ को ड्रैग करते हैं और फिल्टर में डाल देते हैं, और ऊपर की तरफ आप देखोगे एक फिल्टर का ऑप्शन आपको नजर आ रहा है। इस ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आ रहे हैं। लाइक अगर आपको ओनली जैन के अकॉर्डिंग देखनी है तो जनवरी पे क्लिक किया, ओके कर दिया, तो आपको ये जो डेटा होगा ओनली जनवरी मंथ के अकॉर्डिंग डाटा दिखाई देगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर फिल्टर भी अप्लाई कर सकते हो। लाइक फैब किया तो फैब के अकॉर्डिंग आपको जो डेटा होगा वो दिखाई देने लग जाएगा। तो ये था आपका Pivot Table के बारे में। I hope आपको Pivot Table के सारे ऑप्शंस अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है Pivot Table से रिलेटेड तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you.